मत्रा थाना हाईवे की गेट बंद सोसाइटी श्रीनाथ अपार्टमेंट में लूट और हत्या की घटना से इलाके में हरकम्प मच गया था मत्रा ने अपरादी को पकड़ने के लिए टी में गटित की गई थी जिसके फलसरूप सीसी टीवी की मदद से आज सोंबार को फिजियो थेरेपिस्ट रागव शर्मा पुत्र संजर शर्मा निवासी लाश्पत नगर अमर कॉलोनी दिल्ली वर्तमान में अपने मौसा देवद 2400 लेकर फरार हो गया था रागव शर्मा को गरफतार कर विदिक कारवाई कर जेल भेजा गया और जब इस गटना का नावरन हुआ है तो यह सामने आया है कि इनके हाँ फिजियो तेरपी है तू एक रहती जाता था जिसका नाम रागव शर्मा है उम्र लगवा 21 वर्ष वो कल भी फिजियो तरपी के लिए गया था और उसी के दुआरा यह घटना कारिद की गई है घटना अवियुक्त को गिरफतार कर लिया गया है और घटना में जो भी समान लूटा गया था वो सारी जुएलरी बरामत कर लिए गया जो भी डॉक्कुमेंट्स गय थे वो बरामत क दिखाई गई थी उसमें 4400 कैश भी बरामत कर लिया गया और साथी साथ जब इससे घटना के मोटीव के बारे में उच्छा गया तो उसके द्वारा यह बताया गया कि फीजो थरी के लिए जब गया था तो बहुत ही मामूली बात पर कहां सुनी हुई थी इसके बाद इसने जाके क्युचन से चाकू निकाला और उसी चाकू से प्रहार करके जो मिसेज जैन है उनकी हत्या कर दिया और हत्या कर देने के बाद उनके शरीर पे जो भी जूएलरी थी चैन इत्यादी जो है वो लूट के और जो दराज में कैश और परस बगरत थे विस्टिंग कार्ट ड्राइविंग लाइसेंस हित्यादी वो पाउच लेके यह महां से फरार हो गया